Hello friends, welcome to my channel beauty tips with Jiya. मैं जिया आज आपके लिए लेकर आई हूँ आपकी हेल्थ से रिलेटेड वीडियो। फ्रेंड्स, बहुत ही कॉमन सी प्रॉब्लम है, सीधा टॉपिक पर आती हूँ कि बहुत सी कॉमन सी प्रॉब्लम है anemic होना। इतनी बड़ी पॉपुलेशन में बहुत सारे लोग हैं जो anemic रहते हैं। इंडिया में तो स्पेशली बहुत ज़्यादा लोग anemic हैं। तो इसके लिए हमें क्या करना है फ्रेंड्स? ये प्रॉब्लम बहुत ही कॉमन है, लेडीज़ को भी बहुत ज़्यादा हो जाती है ये प्रॉब्लम। बहुत सारे रीज़न होते हैं एनीमिया के। एनीमिया का मीन्स क्या है? हमारे अंदर ब्लड की कमी हो जाना। जो हमारे अंदर नॉर्मल एक एक पैरामीटर में जो होना चाहिए ब्लड, वो उस उसकी उस एवरेज से नीचे चले जाना हो जाता है एनीमिया, जिसमें हमारी बॉडी में ब्लड काउंट कम हो जाता है। वो अलग-अलग है, फीमेल्स का अलग है काउंट और मेल्स का अलग है, उसके बारे में भी मैं बताऊंगी। और इसके कॉजेज़ क्या हैं, क्या कारण हैं और इसकी जो सिम्टम्स होते हैं वो क्या होते हैं हमारी बॉडी में एनीमिया के। तो सबसे पहले मैं बताऊंगी फ्रेंड्स एनीमिया के कारण क्या हैं। anemic हो जाना, हम जो नॉर्मल डाइट होती है, जैसे हमारे iron की कमी हो जाना, हम वो चीज़ें नहीं लेते हैं और हेल्दी फूड नहीं खाते हैं, और जैसे स्वीट खा लिया पेट भर गया हमारा, बस हमें ये मतलब होता है कि हमारा पेट भर गया, तो वो हमारी बॉडी में जो एक ब्लड काउंट है उसको नहीं वो कर इंक्रीज़ नहीं कर पाते हैं। और क्या होता है कि हमारे जो मेन जो पोषण है, हमारी जो हेल्थ से रिलेटेड जो फूड है वो उसको नहीं मिल पाता। और फिर कई बार क्या होता है, लेडीज़ में जो पीरियड्स होते हैं बहुत ज़्यादा हैवी हो जाते हैं और अकॉर्डिंग टू उनके डाइट नहीं हो पाती, तो उसके कारण भी ब्लड की कमी हो जाती है। बहुत सारे, और कई बार क्या है, कई लोगों को पसीना बहुत ज़्यादा आता है फ्रेंड्स, बहुत ज़्यादा पसीना आने के कारण भी जो हमारी बॉडी है वो iron, उससे iron की कमी हो जाती है। iron ब्लड जो हमारे बॉडी से स्वेट निकलता है उससे भी हमारी बॉडी से iron निकलता है, तो उससे भी हमारी बॉडी में ब्लड काउंट कम हो जाता है। बहुत सारे रीज़न होते हैं ब्लड काउंट कम होने के। और फिर अगर हमारी बॉडी में ब्लड कम हो जाता है तो उसके जो सिम्टम्स होते हैं वो क्या होते हैं, जैसे आए दिन हमें खांसी जुकाम हो जाता है, सर दर्द होने लगता है, और जैसे हमारा माइंड जो कॉन्शियस रहता है, ब्लड कम होने से हमारे जो कॉन्शियसनेस है वो कम हो जाती है, सांस फूलने लगती है। और जैसे क्या होता है फ्रेंड्स, हम छोटी सी भी कोई प्रॉब्लम हुई, जैसे खांसी हुई, तो वो ईज़िली ठीक नहीं होती, इम्यूनिटी पावर कम हो जाती है। और जो हमारा गला है वो हमेशा सूखा सूखा रहता है, हमेशा गले में एक जो सूखापन बना रहता है, हमेशा प्यास जैसा लगता रहता है। और जैसे जल्दी हम कुछ भी छोटा सा काम जल्दी करते हैं तो एकदम जो हमारी हार्ट बीट है वो बढ़ जाती है, ब्रीथ लेने में हमको प्रॉब्लम होने लग जाती है, सांस फूलने लगती है, इतनी सारी प्रॉब्लम होती है। एक अगर हमारे जो हम अगर anemic हैं, अगर हमारे ब्लड काउंट कम है तो फ्रेंड्स फीमेल और मेल में इसका रेशियो डिफरेंट होता है, एज वाइज भी इसका जो रेशियो है वो डिफरेंट होता है। तो फ्रेंड्स जो मेल्स में जो होता है, हमारे जो मेल्स में जो हीमोग्लोबिन काउंट होता है वो होता है तेरह से पंद्रह और जो फीमेल्स में होता है वो बारह से चौदह। अगर इससे जो आपका कम आता है ब्लड, तेरह से पंद्रह डेसीलीटर होता है और उसमें फीमेल्स में होता है बारह से चौदह डेसीलीटर। अगर इससे आपका ब्लड काउंट कम आ रहा है दैट मीन्स आप anemic हैं और आपकी बॉडी में पहले ही सिम्टम्स नज़र आने लग जाते हैं। फ्रेंड्स मेरे भी ही मुझे भी एनीमिया की प्रॉब्लम हो, हो गई थी कुछ टाइम पहले, लेकिन ये अपन रिकवर कर सकते हैं इजीली। अगर आपकी इसमें भी क्या होता है फ्रेंड्स, anemic में भी कुछ तो ऐसा होता है लंबा प्रोसेस चलता है, बहुत लंबे टाइम तक कई लोग anemic रहते हैं और वो ध्यान नहीं देते हैं तो वो प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। अगर अपन इनिशियली इस प्रॉब्लम को पकड़ लेते हैं और छोटा सा पीरियड पे अगर हमें एनीमिया रहता है और हम इसको इग्नोर ना करके और घरेलू ही चीज़ों से उसे कवर कर सकते हैं। अगर आपका anemic पीरियड लंबा हो गया और आपने उसे इग्नोर किया तो आपके जो बॉडी में है इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम्स हो जाएंगी। और अगर आपको जो घर की जो ये चीज़ें हैं जो मैं आपको आगे शेयर करूंगी, उनसे भी आपका एनीमिया का जो प्रॉब्लम है, ब्लड जो काउंट कम हो गया है वो रिकवर नहीं हो रहा है, तो आपको अपने डॉक्टर से कंसल्ट करना पड़ेगा, वो कुछ iron सप्लीमेंट देते हैं। फ्रेंड्स मेरे क्या है कंटिन्यू ये प्रॉब्लम बनी हुई थी, मेरा ब्लड इंक्रीज़ हो जाता था घर की चीज़ों से, लेकिन मेरे फिर वापस वही प्रॉब्लम हो जाती थी अगर मैं इग्नोर करती थी, मैं खाने पीने पे ध्यान नहीं देती थी और हेल्दी फूड नहीं खाती थी। वो जो इसमें खाना होता है हेल्दी फूड, वो भी मैं आपसे शेयर करूँगी फ्रेंड्स, मैं इग्नोर कर देती थी। तो फाइनली मेरे मैंने अपने डॉक्टर से कांटेक्ट, एक दिन मुझे बहुत ज़्यादा ऐसे वीकनेस लगने लगी तो मैंने अपने डॉक्टर से कांटेक्ट किया, तो फिर उन्होंने मुझे सप्लीमेंट भी दिए। तो फ्रेंड्स मैं वो सप्लीमेंट भी आपके साथ शेयर करूंगी। अगर आपके साथ बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो गई है, आपको बार बार में anemic हो जाते हैं, बहुत लंबे छः आठ महीने हो गए आपको ये प्रॉब्लम आपकी सॉल्व नहीं हुई है, तो आप प्लीज़ अपने डॉक्टर से कांटेक्ट करना और वो आपको जो सप्लीमेंट देंगे, iron सप्लीमेंट देते हैं, तो उससे आपकी ये प्रॉब्लम डेफिनेटली सॉल्व हो जाएगी। अगर आपकी इनिशियली ये प्रॉब्लम है, महीना दो महीना अगर आप घर के ट्रीटमेंट लेंगे, जो मैं आपको बता रही हूँ डाइट लेंगे, तो उससे आपकी जो ये प्रॉब्लम है पूरी तरह से सॉल्व हो जाएगी। अभी फ्रेंड्स मैंने डॉक्टर ट्रीटमेंट बंद कर दिया है। मेरा जो हीमोग्लोबिन है वो एक्यूरेट आया था, ट्वेल्व आया था।
ट्वेल्व से थर्टीन तक आया था। तो फिर मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है ऐसा। तो मैं आजकल अपनी जो डाइट है उसी पे ही ध्यान देती हूँ और उससे जो आपकी बॉडी में ना एकदम ऐसा लगेगा कि आपको बहुत ज़्यादा एनर्जी मिल गई है और आप अच्छे से अपना जो रूटीन वर्क है वो कर पाएंगे। और जो ये प्रॉब्लम्स मैंने बताई, सर दर्द होना, बाकी चीज़ें होना, इम्यूनिटी पावर कम होना, ये सब दूर होंगी आपकी और आपकी जो फेस है, आपकी बॉडी में एक एक्टिवनेस आ जाएगी, एक ग्लो बना रहेगा। तो फ्रेंड्स, शेयर करती हूँ आपके साथ डाइट चार्ट कि किस तरीके से अगर आपको anemic प्रॉब्लम है तो आप किस तरीके से उससे सॉल्व कर सकते हैं। अगर आप वेजिटेरियन हैं तो उस अकॉर्डिंग डाइट लेंगे, अगर आप नॉनवेज खाते हैं तो आप उस अकॉर्डिंग डाइट लेंगे। अगर आप नॉनवेज खाते हैं तो आप उसमें फ़िश ले सकते हैं, मीट ले सकते हैं और जो पोल्ट्री आइटम होते हैं वो ले सकते हैं। इस तरीके से आप अपने जो इस इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। अगर आप नॉनवेज नहीं खाते हैं तो आपको क्या करना है, जो दालें हैं अपने जो रूटीन में पालक है, टमाटर है, अनार है, इन चीज़ों को आपको डेली रूटीन में शामिल करना होगा। Vitamin C का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है इसमें। आप इसमें कीवी ले सकते हैं, ऑरेंज ले सकते हैं और बहुत सारी चीज़ें हैं जो आप अपनी डाइट में शामिल कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, Vitamin C भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है इसमें। आप Vitamin C के लिए कीवी ले सकते हैं, पाइनएप्पल ले सकते हैं, टमाटो ले सकते हैं, बील पत्र को अपने डेली रूटीन में शामिल कर सकते हैं। अगर आप नॉन वेजिटेरियन हैं तो आप सी फूड भी उसमें शामिल कर सकते हैं, वो भी बहुत अच्छा आपकी बॉडी को एक बूस्ट करेगा। तो अगर आप anemic हैं तो फ्रेंड्स, एक ड्रिंक जो आप डेली बनाकर पी सकते हैं या फिर अल्टरनेट डे में पी सकते हैं, एक दिन छोड़कर एक दिन। आपको क्या करना है, मिक्सर जार में एक कटोरी लेना है पॉमीग्रेनेट अनार, और लेना है आपको थोड़े से पत्ते लेने हैं पालक के। फ्रेंड्स, थोड़े से आप पालक के पत्ते लेंगे 10 से 15, उसमें एक बाउल अनार डालेंगे, गाजर लेंगे दो और एक चकुंदर लेंगे और उसमें आप डालेंगे पाँच से छः खजूर जिसे डेट्स कहते हैं। उनको अच्छे से सबको ब्लेंड कर लेंगे दो कप पानी डाल करके। दो दो कप पानी डालेंगे आप बड़े वाले कप या आप एक छोटे वाले दो ग्लास बोल सकते हैं। उनको डालेंगे अच्छे से, उनको बीट मिक्सर ग्राइंडर में पीस लेंगे, अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ब्लेंड करने के बाद आप उसे डेली पिएंगे कम से कम एक महीना। एक महीने में ही आपका जो ब्लड काउंट है वो इंक्रीज़ हो जाएगा। जो आपकी एनीमिया की प्रॉब्लम थी वो हंड्रेड वन परसेंट सॉल्व होगी। फ्रेंड्स, ये मेरे ऊपर आजमाया हुआ नुस्खा है, मेरे को बहुत ज़्यादा ये प्रॉब्लम थी तो मेरे जो ये प्रॉब्लम है इस तरीके से सॉल्व हुई। मैंने फिर कुछ दिन लिया और मैंने छोड़ दिया था फ्रेंड्स, मैं ना अपने कामों में बिज़ी हो गई तो मैंने अवॉइड कर दिया ये सब।
फिर ना मेरे को फाइनली डॉक्टर को दिखाना पड़ा और डॉक्टर ने जो मुझे iron की टैबलेट दी वो है ये। इस तरीके की मैंने टैबलेट ली तो फिर उसके बाद मेरा जो है ना ब्लड काउंट इंक्रीज़ हो गया, परफेक्ट हो गया, ट्वेल्व टू थर्टीन आ गया था। उसके बाद अब मैंने वापस से ये टैबलेट बंद कर दी है, अभी मैं ये टैबलेट नहीं ले रही हूँ, ये कुछ बची हैं। तो अब मैं ना डेली ही ये वाला ड्रिंक बना करके एक दिन दो दिन छोड़ करके पी लेती हूँ। तो मुझे हेल्थ में बहुत एक्टिवनेस लगी और मुझे बहुत अच्छा फील हो रहा है अपनी हेल्थ, मतलब मुझे काफ़ी इम्प्रूवमेंट नज़र आया और जो मेरी इतनी सारी प्रॉब्लम थी वो बिल्कुल सॉल्व हो गई हैं। तो इस तरीके से आप अपनी जो एनीमिया की प्रॉब्लम है उसको सॉल्व कर सकते हैं। आप डेली नहीं तो एक दिन छोड़ के ये ड्रिंक बना के पी सकते हैं। जस्ट आपको पाँच से दस मिनट लगेंगे बनाने में और अभी तो विंटर सीज़न है तो आपको गाजर, पालक ये सब इजीली अवेलेबल होगा और आप इजीली बना करके इसे पी सकते हैं अगर आप डॉक्टर के पास नहीं जाना चाहते। ये देखिए फ्रेंड्स, ये जो मैंने टैबलेट ली थी लीवोगेन, ये मैं डेली एक टैबलेट लेती थी और इतनी सारी मैंने ये ख़त्म करी है। कम से कम मैंने इसे डेढ़ महीना खाया है। अभी मैं बिल्कुल फिट हूँ तो ये अभी मैंने बंद कर दी है और मैं डेली रूटीन में अपना जो ये ड्रिंक है वो ही अब मैंने शामिल कर लिया है, अपनी एक आदत बना ली है। तो फ्रेंड्स, जो अगर हमें घर में ही रह कर के इतना इजी वो मिल रहा है तो हम उसे इग्नोर नहीं कर सकते। मैंने ये प्रॉब्लम फेस की तो मुझे आपके साथ शेयर करने का वो मिला कि मैं अपने जो यूट्यूबर्स फ्रेंड्स हैं, फैमिली है, उनके साथ भी अपनी ये जो मेरी प्रॉब्लम्स थी उसके साथ अगर किसी को ये प्रॉब्लम है तो वो घर रहकर इजीली इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। आप उसे बढ़ने ना दें और अपनी डाइट में इस तरीके को, इन चीज़ों को शामिल करके आप उसे अपना जो ब्लड काउंट जो आपका कम हो गया है उसे इंक्रीज़ कर सकते हैं, बढ़ा सकते हैं और अपनी एनीमिया का प्रॉब्लम को दूर कर सकते हैं। ये बहुत इजी ड्रिंक है, आप घर पे अपने हर घर में मिक्सर ब्लेंडर होता ही है, उसमें आप बना सकते हैं इजीली। आपको अनार और गाजर, चकुंदर लेना है। अगर आपके पास डेट्स अवेलेबल नहीं है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, पालक के कुछ पत्ते डाल दीजिए और आप उसे इजीली मिक्स करके पी सकते हैं। इतना सा ही आपको करना है, इससे ही आपकी जो एनीमिया की प्रॉब्लम है हंड्रेड वन परसेंट सॉल्व हो जाएगी। अगर आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है तो फ्रेंड्स आप अपने, अगर आपकी बिल्कुल प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो गई है, बहुत लंबा टाइम हो गया है, तो आप अपने डॉक्टर से कंसल्ट करिए, वो आपको इस तरीके का कुछ सप्लीमेंट देंगे, इस इस तरीके की iron का कुछ टैबलेट देंगे, तो उससे आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। तो आई होप फ्रेंड्स मेरा ये वीडियो आपको पसंद आएगा, आपके लिए हेल्पफुल होगा। तो प्लीज़ लाइक करिएगा, थम्स अप का बटन दबाइएगा। आप प्लीज़ फर्स्ट लाइक करिएगा, अगर आप वीडियो देखने के बाद तो भूल जाते हैं, पहले लाइक करिएगा फिर वीडियो देखिएगा। तो लाइक करिए और शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ जिनको भी इस, इस तरह की प्रॉब्लम है उनके साथ शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए, बेल बटन दबाइए। तो मिलते हैं नए डीआईवाई के साथ, नए हेल्थ रेमेडी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।